नमस्कार दोस्तों, डेट है आज की 26 December 2020 और स्वागत है आपका Editorial Discussion में। तीन इश्यूज आज हम डिस्कस करेंगे। सबसे पहले हम Article 356 के Misuse से संबंधित इंपॉर्टेंट आर्टिकल को डिस्कस करेंगे। इसके बाद हम डीटीएच ऑपरेटर्स से संबंधित आर्टिकल को डिस्कस करेंगे और तीसरा आर्टिकल हम डिस्कस करेंगे बिजनेस लाइन का, यूनिवर्सिटीज़ की Governance को इंप्रूव करने से संबंधित। चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट इंपॉर्टेंट इशू Article 356 के Misuse से संबंधित है। आप जीएस पेपर 2 के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। ये सारे एस्पेक्ट्स हम कवर करेंगे इस आर्टिकल के डिस्कशन में। सबसे पहले आप मुझे एक बात बताइए, Article 356 क्या कहता है हमारे संविधान का? देखो, हमारे संविधान का Article 356 ये कहता है, अगर प्रेसिडेंट को रिपोर्ट मिलती है Governor से, फॉर एग्जाम्पल महाराष्ट्र के Governor प्रेसिडेंट को रिपोर्ट देते हैं कि महाराष्ट्र को अभी रन नहीं किया जा रहा है संविधान के प्रोविजंस के अनुसार, यानी कॉन्स्टिट्यूशनल मशीनरी जो है वो फेल हो गई है महाराष्ट्र में, तो ऐसी सिचुएशन में महाराष्ट्र की सरकार के फंक्शंस को खुद एज्यूम कर सकते हैं, मतलब प्रेसिडेंट रूल लग सकता है ऐसी सिचुएशन में। देखो, आप एक बात पर ध्यान दीजिएगा, ना सिर्फ अगर Governor रिपोर्ट देते हैं प्रेसिडेंट को कॉन्स्टिट्यूशनल मशीनरी के फेलियर के बारे में, इसके अलावा भी एक वर्ड ऐड किया गया है अदरवाइज भी। अब इस आर्टिकल में इस वर्ड को क्रिटिसाइज भी किया जाता है कि भैया Governor के अलावा भी और क्या रीजन हो सकते हैं कि आप किसी स्टेट में प्रेसिडेंट रूल लगा दो। अदरवाइज का क्या मतलब है यहाँ पे? अदरवाइज वर्ड ऐड करके तो Article 356 के स्कोप को बहुत ज़्यादा इंक्रीज कर दिया गया है। अदरवाइज तो कुछ भी हो सकता है। आर्टिकल में इवन सरकेज़म का इस्तेमाल किया जाता है कि रात को राष्ट्रपति को सपना आ गया कि महाराष्ट्र में जो सरकार काम कर रही है वो संविधान के प्रोविजंस के हिसाब से काम नहीं कर रही है, और अगले दिन उन्होंने प्रेसिडेंट रूल लगा दिया महाराष्ट्र में। तो अदरवाइज वर्ड का मतलब तो बताइए ना आप। तो ये है Article 356। अब बात करते हैं कंटेक्स्ट की। देखो, आपको पता होगा कि आंध्र प्रदेश हाईकोर्ट और आंध्र प्रदेश सरकार के बीच थोड़ी लड़ाई सी चल रही है, ऑलरेडी काफ़ी कुछ हो चुका है। तो इसी बीच आंध्र प्रदेश की जो हाईकोर्ट है वो 14 के आसपास हेबियस कॉर्पस पिटीशंस की सुनवाई कर रही थी। इसी दौरान उन्होंने Andhra Pradesh Government के काउंसिल को कहा, यानी एडवोकेट को कहा कि आप तैयार होकर आइए, हम इस बात पर सुनवाई करेंगे क्या आंध्र प्रदेश में कॉन्स्टिट्यूशनल मशीनरी जो है वो फेल हो गई है, मतलब स्टेट में कॉन्स्टिट्यूशनल मशीनरी का ब्रेकडाउन हो गया है, इस इशू पर हम सुनवाई करेंगे, आप तैयार होके आइए। अब कायदे से देखो, ये काम जैसा आपने आर्टिकल में देखा होगा, गवर्नर रिपोर्ट देते हैं और राष्ट्रपति इस बात की छानबीन करते हैं किसी स्टेट में कॉन्स्टिट्यूशनल मशीनरी का ब्रेकडाउन हुआ है या फिर नहीं हुआ है। जुडिशरी छानबीन नहीं कर सकती कि किसी स्टेट में कॉन्स्टिट्यूशनल मशीनरी का ब्रेकडाउन हुआ है या फिर नहीं हुआ है। तो ये एक बहुत ही बढ़िया एग्जाम्पल है जुडिशियल ओवररीच का। जुडिशियल ओवररीच मतलब जब जुडिशरी देखो एग्जीक्यूटिव और लेजिस्लेटिव के पिलर में जाके काम करती है, उनके पिलर में जाके इंटरफेयर करती है, तो इसे आप कह सकते हो जुडिशियल ओवररीच। तो ये जुडिशियल ओवररीच का एक एग्जाम्पल है, आप आंसर में कोट कर सकते हो, क्योंकि ये काम जुडिशरी का नहीं है छानबीन करना किसी स्टेट में कॉन्स्टिट्यूशनल मशीनरी का ब्रेकडाउन हुआ है या फिर नहीं हुआ है। अच्छा, ये हुआ कि आंध्र प्रदेश की हाईकोर्ट ने अपील फाइल की सुप्रीम कोर्ट में कि देखो भैया हाईकोर्ट क्या कर रही है, तो सुप्रीम कोर्ट ने स्टे लगा दिया आंध्र प्रदेश हाईकोर्ट के उस ऑर्डर पर कि रुक जाओ भैया रुक जाओ, आपका ये काम नहीं है। तो अब देखो डिटेल से आर्टिकल में डिस्कस किया जाता है Article 356 के बारे में। शुरुआत में कहा जाता है, देखो किसी भी लिबरल डेमोक्रेटिक कॉन्स्टिट्यूशन में ये Article 356 जैसा प्रोविजन आपको देखने को नहीं मिलेगा। सिर्फ दो ही देशों के संविधान में ये प्रोविजन है, एक इंडिया और दूसरा गैस कीजिए कौन सा देश? बिल्कुल सही आपने गैस किया, पाकिस्तान। क्योंकि देखो इंडिया और पाकिस्तान ने ये जो प्रोविजन है ये बोरो किया है Government of India Act 395, sorry 1935 से। अब देखो हैरानी की बात ये है, जब 1935 में ये एक्ट आया था ना, तो उस समय हमारे देश के लीडर्स जो आज़ादी की लड़ाई लड़ रहे थे उन्होंने विरोध किया था इस प्रोविजन का। उन्होंने कहा था भैया ये क्या बात हुई, किसी भी स्टेट को, स्टेट गवर्नमेंट को डिसमिस किया जा सकता है सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा यानी फेडरल गवर्नमेंट के द्वारा, ये प्रोविजन बहुत ज़्यादा गलत है। तो उस समय फ्रीडम स्ट्रगल के लीडर्स ने जब इसका विरोध किया था तो फिर आखिरकार इस प्रोविजन को संविधान में ऐड ही क्यों किया गया जब हमारे देश का संविधान बना? तो आर्टिकल में कहा जाता है डेमोक्रेसी के नाम पे, यूनिटी के नाम पे, स्टेबिलिटी के नाम पे, फेडरलिज्म के नाम पे इस प्रोविजन को हमारे नए संविधान में ऐड कर लिया गया। इसके बाद हम डिस्कस करते हैं, देखो जब कॉन्स्टिट्यूट असेंबली में डिबेट्स चल रही थी Article 356 के बारे में, तो उस दौरान विभिन्न लीडर्स के द्वारा क्या-क्या मुख्यतः ओपिनियन जाहिर की गई। देखो 11 जून उन्नीस को कॉन्स्टिट्यूट असेंबली इस बात पर एग्री हुई थी कि गवर्नर इमरजेंसी पावर्स का इस्तेमाल कर सकते हैं, क्योंकि उस समय संविधान तो पूरा बना नहीं था, तो उस समय यह सोचा गया था कि गवर्नर भी इलेक्ट होंगे डायरेक्टली। तो उस समय गोविंद बल्लभ पंत ने यह बोला था Governor इलेक्ट होंगे, इसका मतलब ये नहीं कि गवर्नर बहुत ज़्यादा समझदार हो जाएंगे। इसलिए Article 356 का प्रोविजन करना कि गवर्नर के रिपोर्ट के आधार पर प्रेसिडेंट रूल लग सकता है, इवन स्टेट गवर्नमेंट को डिसमिस किया जा सकता है, ये गलत है। गोविंद वल्लभ पंत और हृदयनाथ कुंजरू, इन्होंने विरोध किया था इस प्रोविजन का। उन्होंने कहा था एक प्रकार से आप 1935 के एक्ट को रिप्रोड्यूस करने की कोशिश कर रहे हो जिसका विरोध किया गया था हमारे द्वारा जब ये एक्ट आया था। इवन हृदयनाथ कुंजरू ने व्हिप को भी डिफाई किया और इस प्रोविजन के अगेंस्ट जाके वोट दिया। लक्ष्मीकांत मैत्रा और तंगुतरी प्रकाशम, इनके द्वारा कहा गया कि देखो इंडियन गवर्नर जो है वो ब्रिटिश गवर्नर की तरह बिहेव नहीं करेगा। ब्रिटिश गवर्नर तो सेंट्रल गवर्नमेंट के एजेंट्स के तौर पे एक्ट करते थे, लेकिन इंडियन गवर्नर जो है वो इंडिपेंडेंट होकर काम करेंगे। ये देखो सिर्फ डिबेट्स में लीडर्स के द्वारा जो ओपिनियन जाहिर की गई थी वो है, तो मतलब उस समय ऐसा सोचा गया था और हुआ क्या है वो भी हम डिस्कस करेंगे। अलादी कृष्णा स्वामी, इन्होंने इस प्रोविजन को जस्टिफाई करने की कोशिश की। उन्होंने कहा कि सेंटर में तो रिप्रेजेंटेटिव गवर्नमेंट होगी ना, तो सेंटर में जब रिप्रेजेंटेटिव गवर्नमेंट होगी वो इस आर्टिकल का मिसयूज नहीं करेगी। लेकिन देखो आने वाले दशकों में ये सारे जो ओपिनियंस थे वो गलत साबित हुए। ये जो प्रोविजन ऐड किया गया Article 356 का, इसके बारे में यूं भी कहा जाता है एक प्रकार से जैसा यूं हो छोटे से जुकाम के लिए या फिर कोल्ड के लिए आपने बहुत बड़ा सर्जिकल स्ट्राइक कर दिया हो, मतलब लैंड ऑर्डर फेल होना या फिर कॉन्स्टिट्यूशन कॉन्स्टिट्यूशनल मशीनरी का फेल होना, इसे दूसरे तरीकों से भी एड्रेस किया जा सकता है। इसके लिए स्टेट गवर्नमेंट को डिसमिस करके प्रेसिडेंट रूल लगाना ये सही नहीं है, ये बहुत ज़्यादा हो जाता है। गवर्नर, और देखो ध्यान देने वाली बात यह है, जैसा मैंने आपको बताया था ना, ये अदरवाइज वर्ड भी यहाँ पे लिखा गया है जिसका स्कोप काफ़ी ज़्यादा है। इवन गवर्नर की रिपोर्ट, गवर्नर अपनी रिपोर्ट में मान लीजिए ये कहते हैं कॉन्स्टिट्यूशनल मशीनरी का ब्रेकडाउन नहीं हुआ है, इसके बावजूद अदरवाइज प्रोविजन का इस्तेमाल करके भी प्रेसिडेंट रूल लग सकता है। तो आर्टिकल में कहा जाता है कि देखो आपने अदरवाइज वर्ड ऐड कर दिया, इसका मतलब तो आपको अपने गवर्नर पे ही भरोसा नहीं है ना। गवर्नर पे भरोसा होता तो आप इस अदरवाइज वर्ड को ऐड ना करते, जबकि गवर्नर तो आपका नॉमिनी है। सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा गवर्नर अपॉइंट किया जाता है किसी स्टेट का। तो ये केस है अदरवाइज का। इसी अदरवाइज वर्ड का इस्तेमाल करके आंध्र प्रदेश हाईकोर्ट ने ये ऑर्डर पास किया था। आंध्र प्रदेश सरकार के वकील को बोला था आप तैयार होकर आइए, हम इस चीज़ को स्क्रूटनाइज करेंगे क्या आंध्र प्रदेश सरकार जो है कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजंस के हिसाब से काम नहीं कर पा रही है। अब बात करते हैं कैसे इस आर्टिकल का मिसयूज किया गया है।
देखो, अभी तक टोटल आज़ादी के बाद से Article 356 का ऑलमोस्ट 125 बार मिसयूज किया गया है। अंबेडकर साहब ने कहा था Article 356 ये सिर्फ एक डेड लेटर है, मतलब कि रेयरली इसका इस्तेमाल किया जाएगा, लेकिन ऐसा हुआ नहीं, मतलब बहुत फ्रीक्वेंटली इस प्रोविजन का इस्तेमाल किया गया। नेहरू ने सबसे पहले इस प्रोविजन का इस्तेमाल किया 1951 में। नेहरू ने पंजाब में गोपीचंद भार्गव मिनिस्ट्री को हटा के प्रेसिडेंट रूल लगा दिया था, जबकि गोपीचंद भार्गव चीफ मिनिस्टर थे पंजाब के और उनके पास मेजोरिटी थी। काफी बार प्री में यह क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि आजाद भारत में सबसे पहले प्रेसिडेंट रूल कौन से स्टेट में लगा, तो आंसर होगा पंजाब में। इसके बाद 1959 में अपोजिशन की गवर्नमेंट थी केरला में, मतलब कांग्रेस की गवर्नमेंट नहीं थी, लेफ्ट वालों की गवर्नमेंट थी। तो उस समय ई एम एस नम, नंबूदरीपद गवर्नमेंट को हटा दिया गया था, नेहरू प्रधानमंत्री थे सेंटर में, और गवर्नर बी रामाकृष्ण राव ने अपनी रिपोर्ट में यह कहा था कि अभी सरकार के पास लोगों का सपोर्ट हासिल नहीं है। आप, आपको काफी हैरानी होगी सुन के, विधायक ज्यादा थे इनके पास में, मतलब मेजोरिटी थी, एमएलएज मेजोरिटी से ज्यादा थे इस गवर्नमेंट के पास, लेकिन गवर्नर ने एक स्ट्रेंज लॉजिक दिया कि लोगों का सपोर्ट नहीं है, जनता का सपोर्ट नहीं है। अरे जनता का सपोर्ट कैसे पता लगेगा, 5 साल बाद इलेक्शन होंगे तभी तो पता लगेगा ना जनता का सपोर्ट है या फिर नहीं है। आपको कैसे रात को पता लग गया आपको कि हाँ जनता का सपोर्ट खत्म हो गया है? तो ये काफ़ी स्ट्रेंज लॉजिक था और इसे मान भी लिया गया सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा और प्रेसिडेंट रूल लगा दिया गया केरल में 1959 में। उसके बाद इंदिरा गांधी की बात करते हैं। इंदिरा गांधी ने देखो बहुत ज़्यादा मिसयूज़ किया Article 356 का। इंदिरा गांधी ने 27 बार स्टेट गवर्नमेंट्स को डिसमिस करके प्रेसिडेंट रूल लगा दिया, अलग अलग रीजंस के आधार पर, जैसे पॉलिटिकल स्टेबिलिटी नहीं है, क्लियर मैंडेट नहीं है, या फिर सपोर्ट जो है वो ख़त्म हो गया है। इवन अपनी पार्टी के चीफ मिनिस्टर्स को भी नहीं छोड़ा गया इंदिरा गांधी के द्वारा। 1977 में जनता पार्टी की सरकार आई, जनता पार्टी ने भी मिसयूज़ किया इस आर्टिकल का। एक ही ऑर्डर से नो अपोजिशन पार्टीज की जहां पे सरकारी थी जिन स्टेट्स में, वहां पे प्रेसिडेंट रूल लगा दिया गया। इवन सुप्रीम कोर्ट ने भी अपहेल्ड किया जब जनता पार्टी ने प्रेसिडेंट रूल लगाया विभिन्न स्टेट्स में। उसके बाद 1980 में इंदिरा गांधी फिर से सत्ता में आई। उसके बाद फिर से उन्होंने 9 अपोजिशन मेजोरिटी गवर्नमेंट्स को डिसमिस कर दिया एक ही ऑर्डर से और वहां पे प्रेसिडेंट रूल लगा दिया। उसके बाद हालांकि देखो प्रेसिडेंट रूल लगना कम हो गया क्योंकि सुप्रीम कोर्ट इस इशू पर काफ़ी ज़्यादा सख्त हो गई, लेकिन फिर भी प्रेजेंट गवर्नमेंट के द्वारा 2016 में Article 356 का मिसयूज़ किया गया अरुणाचल प्रदेश में। देखो पहले जितना मिसयूज़ होता था उतना तो नहीं होता, लेकिन देखो ये भी कहना कि Article 356 का मिसयूज़ होना पूरी तरह से ख़त्म ही हो गया है, ये भी गलत होगा।
हाँ, एक इंपॉर्टेंट बात देखो अब ये बोली जाती है, इवन प्रेसिडेंट्स ने भी जब यूनियन गवर्नमेंट के द्वारा रिकमेंड किया गया प्रेसिडेंट को कि आप प्रेसिडेंट रूल लगा दीजिए, प्रोक्लेम कर दीजिए, तो विभिन्न प्रेसिडेंट्स ने भी यूनियन गवर्नमेंट के हिसाब से काम किया, सिवाय एक प्रेसिडेंट को छोड़ के, के आर नारायणन। के आर नारायणन ने दो बार यूनियन गवर्नमेंट की जो रिकमेंडेशंस थी स्टेट में प्रेसिडेंट रूल लगाने से संबंधित, उनको रिकंसिडर करने के लिए फाइल लौटा दी। जैसे देखो, पहली बार 22 अक्टूबर उन्नीस सौ सतानवे को कल्याण सिंह गवर्नमेंट उत्तर प्रदेश में, जिसने कंट्रोवर्शियल कॉन्फिडेंस वोट हासिल किया था, तो सेंटर में जो गवर्नमेंट थी उसने रिकमेंड किया प्रेसिडेंट को कि आप उत्तर प्रदेश में प्रेसिडेंट रूल लगा दीजिए, लेकिन के आर नारायणन ने इसे मानने से इनकार कर दिया। उन्होंने कैबिनेट की रिकमेंडेशंस को रिकंसिडर करने के लिए भेज दिया। इसके अलावा 25 सितंबर उन्नीस सौ अट्ठानवे को कैबिनेट ने रिकमेंड किया था कि बिहार में राबड़ी देवी की जो गवर्नमेंट है वो कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजंस के हिसाब से काम नहीं कर रही है। ऐसा रिकमेंड किया गया था गवर्नर सुंदरलाल भंडारी के द्वारा कि यहाँ पर आप प्रेसिडेंट रूल लगा दीजिए। लेकिन इस केस में भी यूनियन कैबिनेट की रिकमेंडेशंस को रिकंसिडर करने के लिए भेज दिया गया प्रेसिडेंट के द्वारा। देखो, जब रिकंसिडर, रिकंसिडरेशन के लिए भेज दिया जाता है ना राष्ट्रपति के द्वारा रिकमेंडेशंस को, तो एक मोरल रिस्पॉन्सिबिलिटी आ जाती है गवर्नमेंट के ऊपर कि ये तो गलत हो गया, मतलब मीडिया में क्रिटिसाइज होने लगता है कि ऑर्डर गलत है तभी प्रेसिडेंट ने लौटाया है। हालांकि सरकार रिकंसिडर करके वापस भेज दे तो फिर प्रेसिडेंट को बात माननी ही होती है, लेकिन फिर सरकार की काफ़ी ज़्यादा बेइज्जती हो जाती है। इसके बाद आर्टिकल में कहा जाता है कि देखो, जब Article 356 को एक्चुअल में यूज किया जाना था तब तो यूज किया नहीं गया। नरसिम्हा राव की सरकार थी, 6 December उन्नीस सौ बानवे को बाबरी मस्जिद गिराई गई थी और उससे पहले उत्तर प्रदेश में कॉन्स्टिट्यूशनल मशीनरी का ब्रेकडाउन हो गया था, तब लगाना चाहिए था प्रेसिडेंट रूल को, तब तो लगाया नहीं गया। बाबरी मस्जिद गिरा दी गई और उसके बाद दंगे भी हुए। बाबरी मस्जिद गिराने के बाद जब दंगे हुए, मध्य प्रदेश, राजस्थान, हिमाचल प्रदेश, इन स्टेट्स में भारतीय जनता पार्टी की सरकारें थी, इनको डिसमिस करके यहाँ पर प्रेसिडेंट रूल लगा दिया गया, जिसे बाद में अपहेल्ड भी किया गया सुप्रीम कोर्ट के द्वारा S R Bommai versus Union of India case में। लेकिन राइटर ये कहते हैं, देखो कांग्रेस रूल्ड जो स्टेट्स थे, फॉर एग्जांपल गुजरात, महाराष्ट्र, यहाँ पे बल्कि ज़्यादा वायलेंस हुआ था, लेकिन इन गवर्नमेंट्स को डिसमिस नहीं किया गया, यहाँ पे प्रेसिडेंट रूल लगाया नहीं गया। तो कहने का मतलब क्या हुआ, देखो जब एक्चुअल में 356 आर्टिकल को यूज किया जाना था तब तो किया नहीं गया, और वैसे ऑलमोस्ट जितने बार भी यूज किया गया वो पॉलिटिकल बेनिफिट्स को देखते हुए यूज किया गया है आज़ाद भारत में Article 356 को। तो कंक्लूजन में ये कहा जाता है कि Article 356 में ये जो अदरवाइज वर्ड है ना, इसे आप हटा दीजिए। तो ये हमने पूरा आर्टिकल डिस्कस किया।
Article 356 के मिसयूज से संबंधित। चलते हैं आगे। नेक्स्ट आर्टिकल डीटीएच के रिचार्जिंग से संबंधित है। डीटीएच मतलब डायरेक्ट टू होम, जैसे Tata Sky, Videocon, Dish TV, ये सब। आप जीएस पेपर टू के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। क्या कंटेस्ट है? यूनियन कैबिनेट के द्वारा हाल ही में direct to home television distribution sector के लिए एक रिवाइज्ड स्कीम को अप्रूवल दिया गया। अब देखो, direct to home television distribution sector में 100% एफडीआई को अलाउ कर दिया गया है सरकार के द्वारा। नेक्स्ट पॉइंट, देखो नए नॉर्म्स के अनुसार अब लाइसेंस पीरियड वैलिड होगा 20 सालों तक। पहले के प्रोविजंस के अनुसार लाइसेंस पीरियड सिर्फ वैलिड था 10 सालों के लिए। मतलब अगर कोई नया direct to home operator licence लेना चाहता है तो उसका लाइसेंस 20 सालों तक वैलिड होगा। फीस की बात करें, देखो एडजस्टेड ग्रोस रेवेन्यू होता है, सारा रेवेन्यू किसी भी प्रकार से प्राप्त किया गया है किसी direct to home television distributor के द्वारा। फॉर एग्जांपल टाटा स्काई को जितना भी रेवेन्यू प्राप्त हुआ है वो होगा एडजस्टेड ग्रोस रेवेन्यू। इसमें से जीएसटी आप निकाल दीजिए। मान लीजिए टोटल रेवेन्यू प्राप्त हुआ है एक लाख टाटा स्काई को, तो ये इंक्लूडिंग जीएसटी है। जीएसटी जीएसटी इसमें से आप निकाल दीजिए। मान लीजिए जीएसटी कुछ अस्सी हज़ार या फिर नाइन्टी थाउजेंड के आसपास बनता है, तो फिर इसका टेन परसेंट रेवेन्यू सरकार के द्वारा लिया जाता था फीस के तौर पे, बट इसे अब घटा के एट परसेंट कर दिया गया है। तो इससे भी काफ़ी राहत मिलेगी इन डीटीएच वालों को। इसके बाद आर्टिकल में कुछ चैलेंजेस बताए जाते हैं जिनका सामना डीटीएच ऑपरेटर्स कर रही हैं। आज के समय में देखो हाई बैंडविड्थ इंटरनेट काफ़ी आसानी से उपलब्ध है हमारे देश में, खास करके शहरों में। तो लोग ब्रॉडबैंड लगवा लेते हैं और कई सारे चैनल्स तो आपको पता है फ्री में ही चलते हैं यूट्यूब में, जैसे आज तक है, इंडिया टुडे, बहुत सारे चैनल्स फ्री में यूट्यूब पर देखने को मिल जाते हैं। तो फिर डीटीएच लोग अपने घरों में कम लगवा रही हैं। और आजकल तो ऐसा भी प्रोविज़न है कि आप मोबाइल को सीधा टीवी से कनेक्ट कर सकते हो, यानी मोबाइल में जो कुछ चल रहा होगा वो आपके टीवी में भी दिखेगा। तो यूट्यूब पे आप कई चैनल्स देख सकते हो यूट्यूब के थ्रू, मोबाइल में चलाओगे तो टीवी पे दिखेगा। और ओवर द टॉप चैनल्स काफ़ी ज़्यादा आ गए हैं, जैसे नेटफ्लिक्स जैसे काफ़ी सारे ऑप्शंस जनता के पास उपलब्ध हैं। तो ये भी एक फैक्टर है जिसकी वजह से डायरेक्ट टू होम कम लोग अपने घरों में अब लगवा रहे हैं। नेक्स्ट चैलेंज, देखो डीटीएच ऑपरेटर्स की ये भी शिकायत है कि सरकार के द्वारा चैनल्स का जो मैक्सिमम प्राइस है वो फिक्स कर दिया गया है। जैसे कि पहले ये 19 था कि एक चैनल का मैक्सिमम प्राइस एक महीने के लिए 19 हो, हो सकता है, इसे अब घटा के 12 कर दिया गया है। तो ऐसी सिचुएशन में डीटीएच ऑपरेटर अपनी ऑटोनॉमी के हिसाब से पैकेज तैयार नहीं कर पाते। मतलब विभिन्न चैनल्स की जो कीमतें हैं वो ऑलमोस्ट तय हैं, तो डीटीएच ऑपरेटर्स सिर्फ एक पैकेज पैकेज बना सकते हैं, अदरवाइज वो अपने हिसाब से कीमतें तय नहीं कर सकते। जैसे अलग-अलग फूल मिल गए हों डीटीएच ऑपरेटर्स को कि अलग-अलग चैनल्स की ये कीमत है, तो अपने हिसाब से डीटीएच ऑपरेटर एक बुके तैयार कर लेंगे, लेकिन उनकी मर्जी नहीं है कि वो बुके कितने में बेचेंगे, क्योंकि देखो चैनल्स की कीमतें ही तय हो गई हैं तो फिर अपनी की अपनी ढंग से जो कीमतें हैं वो डीटीएच ऑपरेटर वाले पैकेज की नहीं तय कर पाएंगे ना। तो ये भी एक इनकी शिकायत है। ऐसी सिचुएशन में देखो कई सारे प्लेयर्स तो ऐसे हैं जो टेक्नोलॉजी को कंबाइन करके डीटीएच, इंटरनेट सर्विस, ओटीटी, मतलब एक कंबाइन कुछ पैकेज तैयार करने की कोशिश कर रहे हैं कि आप एक सब्सक्रिप्शन लो, उसमें आप ओटीटी भी चला सकोगे, यानी नेटफ्लिक्स, अमेजॉन प्राइम ये भी चला सकोगे, आप इंटरनेट भी एक्सेस कर सकोगे और डीटीएच के चैनल्स भी आप देख सकोगे, मतलब सारी चीज़ें एक ही पैकेज में। इस पर काम किया जा रहा है कुछ बड़े प्लेयर्स के द्वारा। इसके बाद आर्टिकल में कहा जाता है, देखो इस साल के शुरुआत में ट्राई ने एक ऑर्डर की इशू किया था, न्यू टैरिफ ऑर्डर, जो मैंने आपको बताया कि पहले एक चैनल का मैक्सिमम प्राइस 19 हुआ करता था, इसे घटा के 12 कर दिया गया ट्राई के द्वारा इसी साल के शुरुआत में जनवरी में जब ऑर्डर पास किया गया था। वैसे देखो ये न्यू टैरिफ ऑर्डर तो पिछले साल आ गया था, लेकिन इसको चेंज किया गया था इस साल के शुरुआत में। तो जो ब्रॉडकास्टर्स हैं, ब्रॉडकास्टर्स मतलब चैनल वाले, जैसे आज तक, सोनी, स्टार टीवी, ये सब ब्रॉडकास्टर्स हैं, ये अब कोर्ट में जा चुके हैं अमेंडेड न्यू टैरिफ ऑर्डर के अगेंस्ट। ये अमेंडेड न्यू टैरिफ ऑर्डर जो इस साल के शुरुआत में आया था, जिसमें कई सारी चीज़ें थी। फॉर एग्जाम्पल एक चैनल का जो मैक्सिमम रेट है वो बारह रुपये हो सकता है। लास्ट में कंक्लूजन में कहा जाता है, देखो इंडिया ऑडियंसेस की एक बहुत बड़ी मार्केट है, 200 million cable and satellite connections हैं इंडिया में, और इसलिए इस सेक्टर का रेगुलेशन काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है। अच्छे से कुछ दिनों पहले की ये बात है, फेक टीआरपी का कंट्रोवर्सी जनरेट हुई थी कि कुछ चैनल्स के द्वारा फेक टीआरपी जनरेट की जा रही है। इवन जो स्टेट रन दूरदर्शन जैसे चैनल्स हैं, इनको भी ये समझना चाहिए कि आप फ्री में चैनल दोगे या फिर कुछ और मेथड्स आप अपनाओगे ये इंश्योर करने के लिए कि लोग आपका चैनल ज़्यादा से ज़्यादा देखें, ये लॉन्ग टर्म में सस्टेनेबल नहीं है। लॉन्ग टर्म में सस्टेनेबल यही है कि आप ऑथेंटिक प्रोग्राम्स प्रेजेंट करोगे और सही मायनों में एक एंटरटेनमेंट दोगे ऑडियंस को, तभी वो आपका चैनल देखेंगे। तो ये हमने पूरा आर्टिकल डिस्कस किया डीटीएच ऑपरेटर्स के इशू से संबंधित। चलते हैं आगे। इसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल यूनिवर्सिटीज़ की Governance से संबंधित है। आप जीएस पेपर टू के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। देखो हमारे देश में 55 सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ हैं, जिसे आप इंडियन एकेडमिक सिस्टम का एक क्राउन कह सकते हो, ताज कह सकते हो, क्योंकि ये यूनिवर्सिटीज़ का काफ़ी अच्छे से काम करती हैं। यहाँ पे जो प्रोफेसर्स हैं उनको सिक्योरिटी ऑफ टेनर है, उनकी जॉब परमानेंट होती है, इसलिए वो फ्री स्पीच के अधिकार को भी एक्सरसाइज करते हैं, अपने बात को स्टूडेंट्स के सामने बेखौफ होकर रख सकते हैं और इससे स्टूडेंट्स को भी काफ़ी कुछ सीखने को मिलता है। लेकिन देखो अभी फ़िलहाल जो सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ हैं वो टर्मोइल में हैं, मतलब काफ़ी गलत रीजंस की वजह से सुर्खियों में हैं। इन रिसेंट ईयर्स छः सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ के वाइस चांसलर्स को हटा दिया गया है क्योंकि उन पर भ्रष्टाचार के या फिर दूसरे आरोप लगे थे। इवन पांच वाइस चांसलर्स जिनको हटाया गया है उनके खिलाफ चार्जशीट भी फाइल की जा चुकी है। इनोवेशन काफ़ी कम हो रहा है सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ में और ज़्यादा इनोवेशन अब होने लगा है प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़ में। लेकिन देखो प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़ में सभी कोर्सेज एक साथ नहीं चलते जैसे कि इन सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ में चलते हैं। मतलब full range of humanities, social, natural science और प्रोफेशनल डिसिप्लिन नहीं देखने को मिलते इन प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़ में। तो इसलिए आवश्यकता ये है सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ को बचाने की आवश्यकता है। अब वैसे तो देखो काफ़ी बार जब भी बात आती है कि सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ को बचाया जाए तब ये कहा जाता है कि सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ के पास ऑटोनॉमी नहीं है, बट आज ये राइटर बोलते हैं बात ऑटोनॉमी की नहीं है, बात अकाउंटेबिलिटी की है। देखो अगर हम बात करें कि इन 55 सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ को कैसे गवर्न किया जाता है, वैसे तो हर हर एक सेंट्रल यूनिवर्सिटी को गवर्न करने के लिए एक अलग से एक्ट है, लेकिन ब्रॉड जो स्ट्रक्चर है वो सेम है। सेंट्रल यूनिवर्सिटी के विजिटर के तौर पे प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया काम करते हैं, यानी प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया यूनिवर्सिटी के विजिटर होते हैं और प्रेसिडेंट के बिहाफ से मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन रेकमेंड करती है किसी एमिनेंट सिटीजन को चांसलर के तौर पर, और चांसलर का काम सिर्फ सेरेमोनियल होता है, चांसलर डेली रूटीन के काम में ज़्यादा इंटरेस्ट लेते नहीं हैं। डेली रूटीन का जो काम है उसके, उसको किया जाता है वाइस चांसलर के द्वारा, मतलब वाइस चांसलर डायरेक्टली इन्वॉल्व होते हैं यूनिवर्सिटी के ऑपरेशन में। तो मिनिस्ट्री एक सर्च कमेटी का गठन करती है जो कि इंटरव्यू लेते हैं मल्टीपल कैंडिडेट्स का, और वो सर्च कमेटी तीन कैंडिडेट की एक लिस्ट तैयार करके मिनिस्ट्री को दे देती है कि आप इन तीन में से एक को वाइस चांसलर के तौर पे चुन सकते हो। और देखो इसी प्रकार से एक अलग प्रोसेस के थ्रू एक सीनेट का भी गठन किया जाता है। सीनेट मतलब पार्लियामेंट मान लीजिए, और ये जो सीनेट होती है वो यूनिवर्सिटी की गवर्निंग काउंसिल के तौर पे काम करती है।
जिसमें नॉमिनीज होते हैं वेरियस स्टेक होल्डर्स के, गवर्नमेंट के, फैकल्टी के, स्टूडेंट के और सिटीजन के। काइंड ऑफ देखो ये गवर्निंग काउंसिल जो है बहुत इंपॉर्टेंट बॉडी है क्योंकि ये सीनेट के तौर पे काम करती है, इसमें वेरियस स्टेक होल्डर्स के नॉमिनी होते हैं। जबकि एग्जीक्यूशन का काम किया जाता है एक कमेटी के द्वारा जिसे चेयर किया जाता है वाइस चांसलर के द्वारा, और वाइस चांसलर रजिस्ट्रार को भी अपॉइंट करते हैं। इसके अलावा एक अलग से फाइनेंस कमेटी को भी गठित किया जाता है जिसको हेड किया जाता है चीफ फाइनेंस ऑफिसर के द्वारा, जो कि कई बार सिविल सर्वेंट होते हैं। फाइनेंस कमेटी का गठन करना जरूरी होता है ताकि यूनिवर्सिटी में फाइनेंशियल चेक्स एंड बैलेंसेस को मेंटेन किया जा सके। बट अब बात करते हैं प्रॉब्लम की। ये तो हमने डिस्कस कर लिया क्या कुछ होता है, अब बात करते हैं प्रॉब्लम की। देखो ये गवर्निंग काउंसिल की बॉडी बहुत इंपॉर्टेंट होती है, लेकिन इसका कोई रोल नहीं होता वाइस चांसलर के सिलेक्शन में। कई बार तो ऐसा होता है ये गवर्निंग काउंसिल की बॉडी सिर्फ एक साल में एक बार मिलती है, और कई बार ऐसा भी देखने को मिलता है गवर्निंग काउंसिल की बॉडी में 500-500 मेंबर होते हैं। फॉर एग्जाम्पल दिल्ली यूनिवर्सिटी की जो गवर्निंग काउंसिल है उसमें 475 मेंबर्स हैं। आप बताइए इतने सारे मेंबर्स होंगे, क्या कोई डिसीजन लिया जा सकेगा? नहीं। तो फॉर्मेलिटी हो गई ना सिर्फ गवर्निंग काउंसिल को बनाना, ऐसा नहीं होना चाहिए। वाइस प्रेसिडेंट एनुअल यूनिवर्सिटी का जो एनुअल प्लान होता है उसका अप्रूवल लेते हैं गवर्निंग काउंसिल में, लेकिन ये गवर्निंग काउंसिल सिर्फ रबर स्टैम्प के तौर पे काम करती है, कोई डायरेक्शन नहीं दिया जाता इस गवर्निंग काउंसिल के द्वारा एग्जीक्यूटिव कमेटी को, जिसको हेड किया जाता है वाइस चांसलर के द्वारा, कि आपको इस हिसाब से एक्ट करना है। कोई ओवरसाइट नहीं, यानी देखरेख नहीं कि एग्जीक्यूटिव, एग्जीक्यूटिव कमेटी कैसे काम कर रही है। नो क्वार्टरली अपडेट्स, सिर्फ नाम मात्र का काम करती है ये गवर्निंग काउंसिल, सिर्फ रबर स्टैंप, सेरेमोनियल पोजीशन। ये एक मेजर रीजन है जिसकी वजह से यूनिवर्सिटीज ठीक से काम नहीं कर पाती। इसके ठीक विपरीत एक नया आईएम बिल जो आया था, इसमें देखो लिमिट लगा दी गई है कि गवर्निंग काउंसिल में सिर्फ 19 मेंबर हो सकते हैं, इससे ज़्यादा नहीं। और मेंबर्स में एमिनेंट सिटीजन्स होंगे, रिप्रेजेंटेशन ब्रॉड होगा, और वो स्टूडेंट्स जो आईआईएम से पास आउट हुए हैं उसी आईआईएम से, मान लीजिए आईआईएम बेंगलोर या फिर आईआईएम अहमदाबाद की गवर्निंग काउंसिल है, तो वो स्टूडेंट्स जो उसी कॉलेज से पास आउट हुए हैं उनको जगह मिलेगी इस गवर्निंग काउंसिल में। देखो ये बहुत बढ़िया चीज़ है, क्यों है वो आगे हम डिस्कस करेंगे भी। नए आईआईएम बिल के अनुसार गवर्निंग काउंसिल डायरेक्टर को चूज करती है, डायरेक्टर को एक स्ट्रेटेजिक डायरेक्शन प्रोवाइड करती है, हेल्प करती है रिसोर्सेज को रेज करने में, और मॉनिटर भी करती है डायरेक्टर की परफॉर्मेंस को। इसके बाद एग्जाम्पल दिया जाता है हार्वर्ड यूनिवर्सिटी का। देखो पहले हार्वर्ड यूनिवर्सिटी एक सरकारी यूनिवर्सिटी हुआ करती थी 150 सालों तक, 150 साल पहले तक, लेकिन बिल्कुल अच्छे से काम नहीं कर रही थी। जैसे हमारे देश में कई सरकारी यूनिवर्सिटी काम करती है, वैसे ही हार्वर्ड यूनिवर्सिटी काम कर रही थी। लेकिन बाद में Governance को इंप्रूव किया गया। जो हार्वर्ड यूनिवर्सिटी का बोर्ड था, गवर्निंग बोर्ड, उसे इंपावर किया गया। गवर्निंग बोर्ड में एलुमनी यानी जो हार्वर्ड यूनिवर्सिटी से पास आउट स्टूडेंट्स थे उनको जगह मिली। अब देखो ये आपको भी लगेगा, आप जिस भी कॉलेज से पास आउट हुए हो वो कॉलेज अच्छे से फले फूले, उस कॉलेज की रेपुटेशन इंक्रीज हो, ये तो आप जरूर चाहोगे। तो एलुमनी का इंटरेस्ट होता है कि हमारा जो कॉलेज है जहां से हमने डिग्री हासिल की है उस कॉलेज की रेपुटेशन बढ़े। तो हार्वर्ड यूनिवर्सिटी के एलुमनीज को जब जगह मिली बोर्ड में तो उन्होंने बहुत इंटरेस्ट लिया, उन्होंने डायनामिज्म प्रोवाइड किया हार्वर्ड यूनिवर्सिटी को, Governance की देखरेख की, इवन रिसोर्सेज रेज करने में भी मदद की। उसी प्रकार से देखो सभी सेंट्रल यूनिवर्सिटीज, आईआईटीज और दूसरे सेंट्रल इंस्टीट्यूशंस में जो गवर्निंग काउंसिल है उसको रिस्ट्रक्चर करने की आवश्यकता है पार्लियामेंट के एक एक्ट की सहायता से। एग्जाम्पल के तौर पर अब आईआईटी दिल्ली ने हाल ही में billion dollar endowment campaign launch किया और जो आईआईटी दिल्ली से पास आउट स्टूडेंट्स हैं यानी फॉर्मर स्टूडेंट्स हैं, इंक्लूडिंग सचिन बंसल जो फ्लिपकार्ट से थे, आजकल तो फ्लिपकार्ट में नहीं है, वो एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रहे हैं कि आईआईटी दिल्ली एक बिलियन डॉलर इकट्ठा करे रिसोर्सेज के तौर पर ताकि ये यूनिवर्सिटी, इस यूनिवर्सिटी में रिसर्च ज़्यादा हो। अगर देखो यही इंडिविजुअल जो अभी मदद कर रहे हैं आईआईटी दिल्ली की रिसोर्सेज को रेज करने में, अगर इन्हें ही इनवाइट किया जाता है कि भैया आप आओ गवर्निंग काउंसिल में, तो ना सिर्फ ये मदद करेंगे रिसोर्सेज को क्विकली रेज करने में, बल्कि डायनामिज, डायनामिज, डायनामिज्म भी प्रोवाइड करेंगे और अच्छे से ओवरसाइट भी करेंगे कि आईआईटी दिल्ली जो है वो अच्छे से काम कर रही है या फिर नहीं कर रही है, कैसे इनोवेशन को प्रमोट किया जा सकता है, यानी वर्ल्ड क्लास इनोवेशंस भी आएंगी। तो यही पूरा आर्टिकल है किस प्रकार से गवर्निंग काउंसिल को रिस्ट्रक्चर करने की आवश्यकता है अगर हम वास्तव में सेंट्रल यूनिवर्सिटीज की Governance को इंप्रूव करना चाहते हैं। तो ये पूरा आर्टिकल हमने डिस्कस किया यूनिवर्सिटीज की Governance की इंप्रूवमेंट से संबंधित। हमारी आज की इस डिस्कशन में इतना ही है। आज हमने तीन इश्यूज को डिटेल से डिस्कस किया। Thank you, thank you very much for discussion.